Hello friends, welcome back to Malviya CAD solution. आज हम डिफरेंट टाइप ऑफ रोटेशन सीखने वाले हैं कि राइट साइड में और लेफ्ट साइड में रोटेट हो रहा है ये पार्ट, लेकिन हमें ऐसा लगता है जैसे कोई फ्लावर राइज हो रहा है। देखिए आप, तो इस तरह का कंपोनेंट हम कैसे क्रिएट करेंगे वो मैं आपको आज बताने वाला हूँ। इसका एनिमेशन कैसे हम अप्लाई करेंगे वो सब चीज़ें आप आज हम सीखने वाले हैं। तो चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे राइट प्लेन एंड स्केच, एक सर्कल क्रिएट करेंगे। इसका डायमीटर रहेगा 20 mm। सिंपली इसे ओके कर दीजिए और फीचर में जाके एक्सट्रूड बॉस बेस सिलेक्ट करना है हमें मिड प्लेन और इसकी लेंथ रहेगी 20 mm, सॉरी 10 mm और ओके कर दीजिए। चैम्फर अप्लाई करेंगे 2 mm। सिंपली आपको सर्कुलर फेस पे सिलेक्ट करना है और ओके, बोथ साइड में चैम्फर अप्लाई हो जाएगी। अब हमें अब हमें राइट प्लेन सिलेक्ट करना है। राइट प्लेन सिलेक्ट करने के बाद 3 पॉइंट आर्क एक्टिवेट करेंगे और यहाँ पे एक आर्क क्रिएट करेंगे, फर्स्ट आर्क और एक सेकंड आर्क। इसका डायमेंशन दे देंगे हम ओरिजिन पॉइंट से इस पॉइंट का, इस पॉइंट की हाइट रहेगी 8 mm। और इस आर्क के सेंटर से ओरिजिन पॉइंट इसकी लेंथ रहेगी 18 mm। और एंड पॉइंट से ओरिजिन पॉइंट रहेगी 23। रेडियस 25 mm।
सिंपली इस पॉइंट आर्क के एंड पॉइंट को और कंट्रोल की दबा के ओरिजिन पॉइंट को सिलेक्ट करने के बाद वर्टिकल एंड ओके। सिलेक्ट करना है इस आर्क के पॉइंट से, इस आर्क का पॉइंट, इसकी हाइट है थर्टी, थर्टी एम एम, रेडियस अप्लाई करेंगे इसकी थर्टी फाइव एम एम। सिंपली आपको फुल्ली डिफाइंड स्केच सिलेक्ट करना है और कैलकुलेट करना है। ओके, इसकी लेंथ रखेंगे 11.54। ओके, सिंपली आप इसे क्लोज कर दीजिए। अब हमें फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करना है। स्केच को हाइड कर देते हैं। फिर से 3 पॉइंट आर्क सिलेक्ट करेंगे और सिंपली एक आर्क क्रिएट करना है हमें। इसके डायमेंशन है ओरिजिन पॉइंट से आर्क का एंड पॉइंट 65 mm। सिंपली इस पॉइंट को और कंट्रोल की दबा के ओरिजिन पॉइंट को सिलेक्ट करने के बाद वर्टिकल सिलेक्ट करना है। ओरिजिन पॉइंट से इस पॉइंट की हाइट है एट एम एम।
और रेडियस है इसकी हंड्रेड एम एम। सिंपली हमें इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है और इसके आर्क के सेंटर पॉइंट को सिलेक्ट करके हॉरिजॉन्टल ओके। हमारा स्केच फुली डिफाइन हो चुका है, इसको भी क्लोज कर देते हैं। अब प्रीवियस स्केच है उसको अनहाइड कर देते हैं। तो अब हम एक इम्पोर्टेंट फीचर को एक्टिवेट करेंगे। कर्व में जाना है आपको। कर्व में जाने के बाद प्रोजेक्ट कर्व एक्टिवेट करना है और आपको सिलेक्ट करना है स्केच ऑन स्केच। एक होता है स्केच ऑन फेस, वो थ्री डी के लिए है और ये हमने जो स्केच किया है उसके लिए। तो सबसे पहले हमें फर्स्ट स्केच और सेकंड स्केच, इसको दोनों को सिलेक्ट करना है। तो देखिए इसका पूरा डायरेक्शन चेंज हो चुका है और फिर ओके कर देना है। इसे हाइड कर दीजिए। तो देखिए हमारा प्रोजेक्ट कर्व तैयार हो चुका है। अब हम प्लेन सिलेक्ट करेंगे। एक यहाँ पे प्लेन क्रिएट करना है। तो फर्स्ट रेफरेंस होगा हमारे ये arc and second, second reference होगा ये पॉइंट और इसको ओके करना है। स्केच हमें सिलेक्ट करना है सेंटर रेक्टेंगल। सिंपली एक रेक्टेंगल क्रिएट करेंगे यहाँ पे। इसकी विड्थ रहेगी एट एम एम एंड हाइट रहेगी इसकी zero point five M M और सिंपली इसे ओके कर दीजिए। इसे भी क्लोज कर दीजिए। प्लान को हाइड करना है और हमें सिंपली स्वेप्ट बॉस बेस में जाना है। सिम-, स्वीप्ट बॉस बेस को एक्टिवेट करेंगे और फर्स्ट प्रोफाइल सिलेक्ट करनी है एंड सेकंड पाथ।
ओके, स्केच हाइड कर देते हैं। तो अब हमें जाना है सर्कुलर पैटर्न में। सर्कुलर पैटर्न में जाके हमें फीचर एंड फेस में जा जाके स्वीप, जो हमने स्वीप्ट ये जो है प्रोफाइल, इसको सिलेक्ट करना है और डायरेक्शन सर्कुलर फेस को सिलेक्ट करना है। कितने पैटर्न कितने चाहिए हमें, तो ten, ten number of pattern and okay. तो देखिए इस तरह से हमारा फर्स्ट पार्ट तैयार हो चुका है। यहाँ पे एक होल कर देते हैं। इसका आईडी रहेगा ट्वेल्व एम एम। फीचर में जाना है and then extrude cut, simply up to next कर दीजिए और ओके। अपीयरेंस अप्लाई कर देते हैं। सॉलिड, इसका कलर ब्लू, ब्लू कलर हम अप्लाई करेंगे। सिंपली इसे सेव कर दीजिए। मैं इसको डेस्कटॉप पे पार्ट, पार्ट वन और ये है राइट हैंड साइड वाला, तो सिंपली आर कर देता हूँ। और हमें सेम ऐसा ही डिज़ाइन क्रिएट करना है लेफ्ट साइड का।
तो सेकंड पार्ट हम क्रिएट करेंगे। सेकंड पार्ट बनाने के लिए हमें क्या करना है, सेम टू कॉपी ऐसा ही बनाना है, लेकिन उसका डायरेक्शन लेफ्ट साइड में रहेगा। ये पहले हमने बनाया था जो राइट साइड में था। तो इसके लिए हम इसी पार्ट में एडिट करेंगे। तो सिंपली आपको ये नीचे वाली लाइन को राइट क्लिक से होल्ड करके ऊपर की साइड में ले जाना है, कर्व वाले फीचर के जस्ट नीचे, और कर्व, कर्व वाला फीचर है उसको ओपन करना है। उसमें दो स्केच है, तो फर्स्ट स्केच को सिलेक्ट करके एडिट स्केच करना है। हमें सिंपली ये दोनों डिलीट कर देने हैं आर्क और फिर से नए आर्क क्रिएट करने हैं, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में क्रिएट करने हैं। तो first centre three point arc create करेंगे। इसके डायमेंशन सेम रहेंगे, उसके फर्स्ट वाले स्केच के जैसे ही सेम रखने हैं। Select this point and this point, make relation vertical, 25 radius from this point to this point 18 mm and from this point to origin point 23 mm. फिर से 3 पॉइंट आर्क, 11.54 जो हमने पिछली बार पहले स्केच में किया था, सेम वही डायमेंशन इसमें रहने वाले हैं। 30 और इसकी रेडियस है three thirty five M M. Simply इसे क्लोज कर देना है। फिर आपको क्या करना है, कर्व फीचर को एडिट करना है। तो इस बार क्या करना है, सिलेक्शन में इनको राइट क्लिक करके क्लियर सिलेक्शन करना है। फिर से आप फर्स्ट स्केच और सेकंड स्केच इन दोनों को सिलेक्ट करके ओके करना है। फिर वापस वो जो लाइन हम ऊपर लेके गए थे वो एक एक स्टेप करके नीचे लाई ले आइए। अब प्लेन, प्लेन को वापस एडिट करेंगे।
जो रेफरेंस हमने फर्स्ट रेफरेंस फर्स्ट रेफरेंस और सेकंड रेफरेंस फिर से हमको अप्लाई करना पड़ेगा। तो फर्स्ट रेफरेंस हमारा आर्क और सेकंड रेफरेंस आर्क का एज पॉइंट, एंड पॉइंट। फिर से वो लाइन को नीचे ले जाना है। एडिट स्केच, जो स्वेप हमने स्वीप बॉस बेस हमने अप्लाई किया था उसकी जो प्रोफाइल है उसको एडिट करना पड़ेगा। तो आपको कोइंसिडेंट को जो फर्स्ट वाला है जिसका कलर ग्रीन है उसको डिलीट कर देना है और फिर से इसके पॉइंट को और होल्ड कंट्रोल की करके ओरिजिन पॉइंट को सिलेक्ट करना है, या फिर आप डायरेक्टली इसको ओरिजिन पॉइंट पे ले जाके छोड़ दीजिए तो अपने आप सेट हो जाएगा और फिर ओके कर देना है। फिर से नीचे ड्रैग कर देना है। तो देखिए हमारा दूसरा पार्ट भी क्रिएट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, सिंपली इसे सेव नहीं करना है। एरो की में जाके नीचे लिखा है सेव एज, सेव करोगे तो आप फिर से वही पार्ट में सेव हो जाएगा। तो सेव एज करके इसको करना है पार्ट टू। आर की जगह हम ये लेफ्ट साइड का है तो एल लिख देते हैं। तो हमारे दो पार्ट क्रिएट हो चुके हैं और अब हमें इसका पिन बनानी है जो इस, जिसमें ये लगने वाले हैं। तो हम इसकी सेंटर पिन क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए सिलेक्ट करेंगे फ्रंट प्लेन सर्कल क्रिएट करेंगे, इसका डायमीटर रहेगा 12 एम एम। फीचर में जाके एक्सट्रूड बॉस बेस, इसकी लेंथ रहेगी 30 एम एम। फेस सिलेक्ट करना है, एक और सर्कल क्रिएट करेंगे फेस पे और इसका डायमीटर रहेगा 25 एम एम। फीचर में जाके extrude 10 M M, okay. Chamfer 1 M M for this face, again chamfer 0.5 mm on this face. इसको रेड कलर दे देते हैं। इसको सेव करेंगे और इसका नाम, इसको सेंटर पिन। अब हम यहाँ पे assembly क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले आपको न्यू सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट assembly. तो सेंटर पिन ओपन करना है इसको। ये हमारा पार्ट, पहला पार्ट हम इसको गिनेंगे क्योंकि इसमें ही हम वो दोनों पार्ट फिट होने वाले हैं। इसके अंदर हम इसमें ही फिट करने वाले हैं। तो दूसरा insert component part one and part two दोनों को ओपन कर देते हैं। इसका बैकग्राउंड प्लेन वाइट कर देते हैं ताकि थोड़ा अच्छा दिखे। तो सिलेक्ट करना है mate, first diameter and this hole.
ओके, और पिन की फेस सिलेक्ट करनी है, इस पार्ट की फेस सिलेक्ट करनी है, make relation coincident. Okay, mate, select this face and this face. इसकी लेंथ रखनी है हमें थ्री एम एम अपोजिट, अंदर की साइड में थ्री एम एम, और सिंपली इसे ओके कर देते हैं। इस फेस को सिलेक्ट करना है और नॉर्मल, नॉर्मल व्यू। तो देखिए फिटिंग हो चुके हैं हमारे, अपने हिसाब से ये इनकी लोकेशन सेट हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, मोशन स्टडी में जाना है। मोशन स्टडी में जाके मोटर में जाना है, मोटर को सिलेक्ट करना है। मोटर को सिलेक्ट करने के बाद हमारा फर्स्ट पार्ट है, इसको ये राइट साइड में है तो इसको राइट साइड में रोटेट करेंगे तो इसको ये एरो की एरो दिख रहा है आपको, ये राइट साइड में अप्लाई हो चुका है। आरपीएम हम हंड्रेड रखेंगे, ओके। फिर से मोटर में जाना है, इस बार जो सेकंड लेफ्ट साइड का पार्ट है उसको सिलेक्ट करना है, वो ऑलरेडी लेफ्ट साइड में रोटेट हो रहा है तो उसको ओके कर दीजिए। तो हम इसको थोड़ा एटीन सेकंड तक मूव करेंगे एंड देन कैलकुलेट। तो देखिए ये मोशन स्टडी में हमने इसका एनिमेशन सेट कर दिया है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। हम इसकी स्पीड बढ़ा देते हैं थोड़ी तो और अच्छा दिखेगा, आप कोई समझ नहीं पाएगा इसमें दो पार्ट लगे हुए हैं।
आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। जो भी आपके डाउट होंगे मैं क्लियर कर दूंगा। और Instagram पे भी आप मैसेज कर सकते हैं ऐसे कोई भी कंपोनेंट के लिए। तो नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।